सो गाइस बात करते हैं यहाँ पे वन प्लस डिवाइसेस के फिंगरप्रिंट लॉक के बारे में कि फिंगरप्रिंट में एक प्रॉब्लम आप लोग को देखने को मिल रहा होगा, Fingerprint Hardware Not Available का। तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे काफ़ी चांस है कि प्रॉब्लम हार्डवेयर की हो सकती है, बट सबसे पहले हम सॉफ्टवेयर के कुछ सॉल्यूशंस यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। ओके, तो सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करें और चेक करें, अगर कोई अपडेट अवेलेबल है तो फ़ौरन आप लोग अपडेट करें, काफ़ी चांस है कि प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। या फिर सेकंड सॉल्यूशन है, आप लोग अपने फ़ोन के सिस्टम सेटिंग्स में जाइएगा, मतलब रीसेट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है और आप लोग आल सेटिंग्स को रीसेट करें। काफ़ी चांस है कि आप लोग की प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो जाएगी। आल सेटिंग्स को रीसेट करने से आप लोग का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आप लोग को निश्चिंत रहना, ठीक है। तो यहाँ से आप लोगों को कर लेना है एंड काफ़ी चांस है कि ये सॉल्यूशन से आप लोग की जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम जाते हैं फिंगरप्रिंट पे, फिंगरप्रिंट ऑफ करके देख लीजिए, ऑन करके देख लीजिए। अगर जो भी फिंगर आप लोग ने ऐड किया है रिमूव करके फिर से ऐड करके देखिए। अगर फिर से आप लोग को यही प्रॉब्लम आ रही तो आप लोग को सॉफ्टवेयर अपडेट चेक करना है, फ़ोन को रीसेट करके देखना है, काफ़ी चांस है कि प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। अगर ये सॉल्यूशंस काम नहीं करते हैं तो हो सकता है ये प्रॉब्लम हार्डवेयर की हो। अब इसके बाद आप लोग को फ़ोन को सर्विस सेंटर या फिर टेक्नीशियन को दिखाना पड़ सकता है। तो जो भी हो कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर से बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.